माई के चार जिलो के कई लोगों को नौकरी के नाम पर ठगने के आरोप को अलमोडा पुलस ने देहरादून से गिरफतार किया है आरोपी नौकरी लगाने का जहांसा देकर अलमोडा बागेश्वार यूस नगर नैनिता जले के कई लोगों को 2 करोड रुपे से अधिक के ठगी कर चुके हैं अलमोडा में ठगी का यह सबसे बड़ा मामला है शेत्र के कुछ लोगों ने पांच महीने पूरवन नौकरी के नाम पर ठगी का आरोप लगा कर जो है दन्या लमगडा थाने में तहरीर दी थी लोगों का आरोप था कि जेल रोड हलदुआनी निवासी रितेश बांडे ने नौकरी लगाने के नाम पर उनसे 44 लाग रुपे ठग लिए पुलिस तक मामला पहुचने के भनक लगते है आरोपी फरार हो गया तबसे पुलिस उसकी खोजबीन कर रही थी पुलिस ने आरोपी पर ठाई हजार रुपे का इनाम खोशित क्या था SSP प्रदीब कुमार राय ने बताया की थानाध्यक्ष शुशील कुमार के नेतरत्व में गठिट टीम ने शुकरवार को आरोपी को शास्त्री नगर दहरादून से गिरफतार किया हारा 420 और गैंक्षोर एक्ट के तहथ कारवाई की गई न्याले में पेश करने के बाद आरोपी को जेल भेज दिया गया पुलस ने जिले के प्रभावित लोगों के बारे में भी जानकारी जुटा रही है कर दो झाले को झाले कर दो दो स्वार्ड़ और रही है